Hello guys, welcome to my YouTube channel Ritik technical support. इस वीडियो में हम आपको बताएंगे Policybazaar Me Online Payment आप कैसे करेंगे। Okay, so first of all आप Policybazaar को ओपन कर लीजिएगा। अब यहाँ पे आप कोई भी वी वाल प्रोडक्ट्स पे क्लिक करेंगे, आप पर्सनल insurance ले, इन्वेस्टमेंट के प्लान ले, अदर प्लान्स ले, health insurance ले या फिर बिजनेस insurance ले, सभी में आपको पेमेंट का काफ़ी ज़्यादा आसान तरीका मिलता है। ओके, तो अब मेन पेज पे जाता है जो कि ये पेमेंट वाला। अब देखिए, फर्स्ट आप डेबिट कार्ड पे क्लिक करेंगे तो आप डेबिट कार्ड से अपना पे आउट पे आउट कर सकते हैं। लाइक आपको अब कार्ड नंबर डालना है, then आपको नेम ऑफ कार्ड डालना है, नेम ऑन कार्ड, then आपको उसका एक्सपायरी डेट डालना है, then आपको सीवीवी डालना है और आपको पे कर लेना है। ठीक है, आपको ओटीपी भी आएगा, ऐसा नहीं है। अब अगर आप क्रेडिट कार्ड यूज़ करते हैं तो आप क्रेडिट कार्ड डाल सकते हैं। नेट बैंकिंग से अगर आपको डालना है तो आप नेट बैंकिंग से भी डाल सकते हैं, या फिर सबसे अच्छा ऑप्शन यूपीआई का ई मैंडेट अवेलेबल। गूगल पे पे आप क्लिक करेंगे, आपको अपनी गूगल आईडी डालना होगा, जो भी आपकी यूपीआई आईडी ना वो आप लोग डाल लीजिएगा, या फिर फ़ोन पे अगर आप यूज़ करें तो आप उसको डाल सकते हैं। ठीक है, then simple आपको अपनी यूपीआई आईडी डालना है और पे एंड रजिस्टर ऑटो पे पे क्लिक करना है और आपके फ़ोन पे पे जो है एक नोटिफिकेशन आ जाएगा और आप पे कर लेंगे। ओके, फिर से मैं चेकआउट पे क्लिक करता हूँ एंड बहुत सारे ऑप्शन हैं। ठीक है, यूपीआई मुझे काफ़ी बेस्ट लगा। अभी वैसे मैं यूपीआई में देख भी रहा हूँ, बट एक टाइम पे तो क्यूआर कोड का भी ऑप्शन मिल रहा था, how to find Bhim UPI ID. Okay, इस तरीके से मैं फाइंड करूँगा, वो भी मुझे यहाँ पे बताया जा रहा है। ओके, तो सिंपल आपको जो बेटर लगता है तरीका उसके माध्यम से आप लोग जो है यहाँ पे पेमेंट कर सकते हैं, debit card, credit card, net banking से या फिर यूपीआई से। Okay, so topic is cover, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.